हेलो फ्रेंड्स, देखिए आज हम लोग राज्य पुनर्गठन अधिनियम पढ़ेंगे। मतलब जो अब 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेश आप लोग देखते हैं उसका गठन कैसे कैसे हुआ, क्योंकि अंग्रेजों ने तो भारत को चार जब छोड़ के गए थे तो उसमें दो तीन तरीके के थे, देसी रियासत थे, है ना, ब्रिटिश आधिपत्य क्षेत्र थे, आयुक्त क्षेत्र थे, वो सब चीज़ें थी। तो पूरा गठित होके, पुनर्गठित होके कैसे कैसे राज्य में डिवाइड हुआ और कैसे कैसे केंद्र शासित प्रदेश बना, उसके लिए कौन कौन सा आयोग गठित किया गया और उस आयोग ने क्या क्या रिपोर्ट प्रस्तुत किया, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, वो आज के वीडियो में हम लोग कवर करेंगे, ठीक है। तो आई होप आप सबको ये वीडियो पसंद आएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। देखिए मैं एक चीज़ आप लोगों को बता देता हूँ, एक क्वेश्चन फिक्स है आज के वीडियो से आएगा ही, वो आयोग से संबंधित वीडियो क्वेश्चन जो है वो पूछता ही है पेपर में, ठीक है। तो आप लोग अच्छे से इसको नोट करिए और अच्छे से समझते हुए चलिए, कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है, तो आप लोग अच्छे से इसको समझते हुए चलिए। तो हम लोग आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए राज्य पुनर्गठन आयोग, ठीक है, तो देखिए जो मैंने कल बताया था आप लोगों को पिछले वीडियो में कि आ, क ख ग घ ए बी सी डी चार पार्ट में डिवाइड था। जो भी भारत था वो चार पार्ट में डिवाइड था, है ना। अलग अलग क्षेत्र आते थे, पहले में ब्रिटिश आधिपत्य क्षेत्र आते थे, उसके बाद फिर देसी रियासत आते थे, फिर मुख्य आयुक्त क्षेत्र आते थे, है ना, चौथे में यूनियन टेरिटरी आते थे। तो चारों को फिर अलग अलग क्षेत्र अलग अलग तरीके से डिवाइड था, कोई स्थायी सीमा नहीं थी, अच्छे से संगठित नहीं हुआ था। तो उसको खत्म करके प्रॉपर डिवाइड करने के लिए आयोग का गठन किया गया समय समय पे, ठीक है। तो आयोग का गठन किया गया और कौन, उसके बाद फिर राज्यों का पुनर्गठन किया गया और आप लोग जो नक्शा देखते हैं अभी वो फिर प्राप्त हुआ, ठीक है। तो हम लोग पढ़ते हैं कि कौन कौन से आयोग का गठन किया गया, उसी को देखने जा रहे हैं। राज्य पुनर्गठन आयोग का जो गठन किया गया, तो सबसे पहले, है ना, सबसे पहले आयोग का गठन किया गया था राज्यों को पुनर्गठित करने के लिए एस के धर आयोग, इसको बोलते हैं धर आयोग कहते हैं, जिसके अध्यक्ष थे एस के धर, ठीक है। उसके अध्यक्ष कौन थे? एस के धर थे। ये इलाहाबाद हाई कोर्ट के जज थे। जनरली जो आयोग बनता है वो जो, जो सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट के सेवानिवृत्त जज रहते हैं, रिटायर्ड जज, वो लोग को मिला के हाई कोर्ट को जो जनरली होता है वो आयोग का गठन किया जाता है। तो इलाहाबाद हाई कोर्ट के जज थे एस के धर, धर आयोग के अध्यक्ष थे एस के धर। इसका गठन किया गया था जून 1948 में और इन्होंने अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की दिसंबर 1948 में। तो कब गठन किया गया था, कब रिपोर्ट प्रस्तुत किया गया था, उस चीज को भी ध्यान में रखना, ठीक है। इसका गठन क्या किया गया था जून 1948 में, इन्होंने अपनी रिपोर्ट दिसंबर 1948 में प्रस्तुत की। इन्होंने कहा कि राज्य का पुनर्गठन भाषा के आधार पर न होकर राज्य का पुनर्गठन क्या हो, प्रशासनिक सुविधा और राष्ट्रीय महत्व के आधार पर हो, राष्ट्रीय एकता और अखंडता को उससे कोई फर, कोई क्षति न पहुंचे और राष्ट्र की एकता बनी रहे उसके आधार पर हो, और प्रशासनिक सुविधा के आधार पर हो, है ना, एडमिनिस्ट्रेटिव आधार पर हो, प्रशासनिक सुविधा के आधार पर हो, भाषाई आधार पर राज्यों का गठन न हो। मतलब पंजाब, पंजाबी लोग के लिए पंजाब राज्य, है ना, तमिल लोग के लिए तमिलनाडु, इस तरीके का नहीं होना चाहिए कहा इन्होंने। भाषाई आधार पर राज्यों के पुनर्गठन को इन्होंने नकार दिया, ठीक है। इन्होंने कहा कि पुनर्गठन प्रशासनिक सुविधा के आधार पर होगा। अब उसके बाद फिर इनके आ, आ, इसके बाद जेवीपी समिति, जवाहरलाल नेहरू, या इसका फुल फॉर्म भी लिख लीजिएगा। उसके बाद एस के धर आयोग के बाद जेवीपी समिति गठित की गई। दिसंबर 1948 में जेवीपी समिति गठित की गई और इन्होंने अपनी रिपोर्ट अप्रैल उन्नीस सौ उनचास में प्रस्तुत की, ठीक है। तो जेवीपी का फुल फॉर्म क्या है? जवाहरलाल नेहरू, वल्लभ भाई पटेल और पट्टाभी सीतारमैया, इसका फुल फॉर्म लिख लीजिएगा। तीन लोग थे, तीन सदस्य थे, जे जवाहरलाल नेहरू, वल्लभ भाई पटेल और पट्टाभी सीतारमैया। तीन लोगों को मिलाकर एक समिति गठित की गई और इन्होंने अपनी रिपोर्ट 48 में, अप्रैल 1948 में प्रस्तुत, उन्नीस सौ उनचास में प्रस्तुत की, 48 में गठित किया गया था। तो भाषाई आधार पर इन्होंने भी कहा कि भाषाई आधार पर राज्यों का पुनर्गठन नहीं होना चाहिए, ठीक है। भाषा के आधार पर राज्यों का पुनर्गठन को इन्होंने भी नकार दिया। अब उसके बाद क्या हुआ, दिक्कत तब हो गया, अभी तक ये लग रहा था कि भाषाई आधार पर राज्यों का पुनर्गठन नहीं करना है अपने को, प्रशासनिक आधार पर करना है। लेकिन दिक्कत तब हो गया जब उन्नीस सौ तिरपन में आंध्र प्रदेश का जो क्षेत्र था उसमें एक कांग्रेस के कार्यकर्ता थे पोट्टी श्रीरामुलु, पोट्टी श्रीरामुलु, ठीक है। उस समय क्या था, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु जो दोनों था वो एक राज्य था, मतलब एक साथ मिला हुआ था वो। अब जो तमिलनाडु में थे वो लोग तमिल बोलने वाले लोग थे, मद्रासी लोग थे, ठीक है। और जो ऊपर आंध्र प्रदेश का जो क्षेत्र अभी दिखता है आपको वो एक साथ था, तो उधर जो उधर जो थे तेलुगु लोग थे, आंध्र प्रदेश के जो क्षेत्र में तेलुगु लोग थे, बोलने वाले लोग थे, और तमिलनाडु अभी जो दिखता है उधर के क्षेत्र में तमिल बोलने वाले लोग थे, और दोनों एक ही था। तब इस समय क्या हुआ, उन लोग भाषाई आधार पर उन्होंने कहा कि तमिल बोलने वाले हैं उनके लिए अलग राज्य बनाओ और तेलुगु बोलने वाले उनके लिए अलग राज्य बनाओ। मतलब उन्होंने कहा कि भाषा के आधार पर हमको राज्य चाहिए अपना। लेकिन इन दोनों समिति ने क्या रिपोर्ट दिया था कि भाषा के आधार पर राज्य का गठन नहीं होना चाहिए। तो पोट्टी श्रीरामुलु एक कांग्रेस के कार्यकर्ता थे, है ना, कांग्रेस के नेता थे एक्चुअली में पोट्टी श्रीरामुलु, ये भूख हड़ताल पे बैठ गए कि आंध्र प्रदेश हमको अलग चाहिए त, त, तेलुगु लोगों को। तो ये आ, ये क्या कांग्रेसी थे, कांग्रेसी नेता थे पोट्टी श्रीरामुलु, ये भूख हड़ताल पे बैठ गए। छप्पन दिन ये भूखे रहे, छप्पन दिन तक भूख हड़ताल पे बैठे और छप्पन दिन जब हो गया तो इनकी मृत्यु हो गई। अब जब मृत्यु हो गई इनकी तो साउथ के क्षेत्र में, जो दक्षिण भारत का जो क्षेत्र था उसमें बहुत ज़्यादा दंगे होने लग गए, ठीक है। लोग भड़क गए कि हमको भाषाई आधार पर, भाई ये तो तानाशाही शासन हो गया कहा इन लोगों ने। पहले तो अंग्रेज लोग कम से कम थोड़ा बहुत बर, बर, ये बरतते भी थे, ये लोग तो सब जो अभी प्रधानमंत्री हैं वो लोग तो, तो मार ही दिए आदमी को कहा इन्होंने। तो ये लोग क्या, नेता जब कोई मरता है तो बहुत दिक्कत हो जाता है। तो वो क्षेत्र में क्या हुआ कि पूरा लोग आंदोलन करने लग गए, आंदोलित हो गए लोग। तो उस समय मजबूरी में आके एक अक्टूबर सन उन्नीस सौ तिरपन को भाषाई आधार पर जवाहरलाल नेहरू को आंध्र प्रदेश को पहला राज्य बनाना पड़ गया। ये दोनों समिति ने भाषाई आधार पर नहीं बनाएंगे बोले थे, लेकिन चूंकि आंदोलन बहुत होने लग गया और बहुत ज़्यादा विरोध प्रदर्शन होने लग गया सरकार के खिलाफ, इसलिए एक अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन को भाषाई आधार पर पहले राज्य का भारत में गठन किया गया और वो राज्य था आंध्र प्रदेश। सन भी याद रखिएगा उन्नीस और भाषाई आधार पर यहाँ पे एक दो सवाल आते हैं। भाषाई आधार पर राज्य का गठन किस सन में हुआ? उन्नीस सौ तिरपन। और भाषाई आधार पर गठित होने वाला पहला राज्य कौन सा था? तो आंध्र प्रदेश भाषाई आधार पर गठित होने वाला पहला राज्य था। जवाहरलाल नेहरू ने मजबूरी में आंध्र प्रदेश का गठन किया था। अब अब कहते हैं ना कि एक बार अब एक चीज हो गया, देख लिए भारत वाले लोग कि भाई एक जगह जो विरोध किए, आंदोलन किए, तो वो लोग अपना अलग राज्य गठन करवा के माने, आंध्र प्रदेश गठित हो गया। तो देश के बाकी क्षेत्रों में भी क्या हुआ कि भाषाई आधार पर राज्यों के पुनर्गठन की मांग उठने लगी। भाई हमारे राज्य को भी हमारे भाषा के आधार पर हमारा अलग राज्य बनाओ करके मांग उठने लगी। ठीक है, तो अब उसके बाद क्या किया गया, फजल अली आयोग का गठन किया गया। फजल अली सुप्रीम कोर्ट के रिटायर्ड जज थे, तो फजल अली आयोग का गठन किया गया दिसंबर उन्नीस सौ तिरपन में। ये आंध्र प्रदेश के गठन करने के बाद जब बाकी जगह मांग उठने लगी तो फजल अली आयोग का गठन दिसंबर उन्नीस सौ तिरपन में किया गया और इन्होंने अपनी रिपोर्ट 1955 में सौंपी। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है, तीनों आयोग में सबसे इंपॉर्टेंट फजल अली आयोग है, क्योंकि इन्हीं की सिफारिशों के आधार पर, भाषाई आधार पर राज्यों का पुनर्गठन किया गया। ठीक है, तो इसको हम लोग को डिटेल में पढ़ना है। फजल अली आयोग के गठन के आधार पर ही जो आप भारत में देखते हैं इतने राज्य हैं, किस किस आधार पर, भाषाई आधार पर जो राज्यों का पुनर्गठन किया गया वो फजल अली आयोग के आधार पर, रिपोर्ट के आधार पर किया गया था, इसलिए ये इंपॉर्टेंट है बहुत। गठन दिसंबर उन्नीस सौ तिरपन में, रिपोर्ट 1955 में दिया। इन्होंने कहा 16 राज्य और 3 यूनियन टेरिटरी के विभाजन की इन्होंने सिफारिश किया कि भाषाई आधार पर राज्यों के पुनर्गठन की मांग को स्वीकार किया इन्होंने। ठीक है, इन्होंने कहा कि ठीक है, भाषाई आधार पर गठित कर देंगे तो करना चाहिए। तो 16 राज्य और 3 केंद्र शासित प्रदेश की मांग इन्होंने की। कितने राज्य, इसको भी अच्छे से याद रखना, 16 राज्य और 3 केंद्र शासित प्रदेश की मांग फजल अली आयोग ने की थी। गठन की रिपोर्ट में अपने कहा था कि 16 राज्य 3 यूनियन टेरिटरी गठित की जानी चाहिए। ठीक है, भाषाई आधार पर राज्यों के पुनर्गठन की मांग को स्वीकार किया। इन दोनों ने अस्वीकार किया था, इन्होंने स्वीकार किया। लेकिन इन्होंने उसके साथ साथ ये भी कहा कि एक राज्य एक भाषा नहीं होनी चाहिए, एक राज्य एक भाषा नहीं होनी चाहिए। मतलब ऐसा नहीं होना चाहिए कि महाराष्ट्र है तो केवल मराठी भाषा होनी चाहिए, पंजाब है तो केवल पंज-, पंजाब ही, पंजाबी बोलने वाले ही रहने चाहिए, बिहार है तो केवल बिहारी बोलने वाली 100% रहना चाहिए। ऐसा भारत में नहीं है भाई। बहुत सारे जगह ऐसे भी हैं जो भाषा के आधार पर गठित नहीं किए जा सकते। मतलब एक भाषा बोलने वाले ही एक जगह पे हो ऐसा जरूरी नहीं है। छत्तीसगढ़ में छत्तीसगढ़ी भाषा बोलने वाले बस थोड़ी हैं, और भी भाषा बोलने वाले हैं। वैसे बिहार में बिहारी बोलने वाले बस नहीं है, बिहार में और भी भाषा बोलने वाले लोग भी हैं। तो इन्होंने कहा एक राज्य में एक ही भाषा ऐसा नहीं होनी चाहिए कि बिहार में केवल बिहारी बोलने वाले रहेंगे, बाकी लोग को भगा दो, ऐसा नहीं होना चाहिए। तो इन्होंने एक राज्य एक भाषा की मांग को अस्वीकार किया। इसके साथ साथ इन्होंने ये कहा कि जब दो राज्य जैसे कि उत्तर प्रदेश और बिहार है तो उसके बीच का क्षेत्र ऐसा भी रहेगा जहां पर मिक्स्ड, मिश्रित भाषा बोलने वाले भी लोग हैं, यूपी वाले भी उत्तर प्रदेश की भाषा भी बोलते हों और बिहार की भाषा बिहारी लोग भी बोलते हों। छत्तीसगढ़ और उत्तर प्रदेश के बीच में ऐसा भी एक क्षेत्र होगा जहाँ पे छत्तीसगढ़ी बोलने वाले भी हों और उत्तर प्रदेश बोलने वाले, उत्तर प्रदेश की भाषा भी बोलने वाले लोग हों। तो ऐसा नहीं होना चाहिए कि एक राज्य एक ही भाषा नहीं होनी चाहिए, मिश्रित रूप से गठित किया जाना चाहिए, मिश्रित भाषी राज्य भी गठित किया जाना चाहिए। उसके साथ साथ द्विभाषी राज्य भी गठित किए जाने की मांग की। तो इन्होंने कहा, अपनी रिपोर्ट में बताया, बोला कि 70% से अधिक जनसंख्या अगर किसी क्षेत्र की है ना एक भाषा बोलने वाली है, 70% से अधिक जनसंख्या किसी क्षेत्र में एक ही भाषा बोल रही है तो एक भाषी राज्य का दर्जा उसको दे दिया जाए, उसको एक राज्य एक भाषी राज्य बना दिया जाए। लेकिन उस जन अगर किसी क्षेत्र में 30% से ऊपर की जनसंख्या, 30% या 30% से ज़्यादा जनसंख्या अगर कहीं आ, दूसरी भाषा बोलती है, है ना, मतलब छत्तीसगढ़ में छत्तीसगढ़ी और छत्तीसगढ़ी के अलावा 30% जनसंख्या ऐसी है या अल्पसंख्यक ऐसे हैं जो दूसरी भाषा भी बोलते हैं, तो उसको द्विभाषी राज्य का दर्जा दिया जाए, उसमें एक भाषी राज्य का दर्जा न दिया जाए। तो ऐसा बोला तीस प्रतिशत ज़्यादा जन, जनसंख्या अगर दूसरे भाषा बोलते हैं तो फिर उसमें द्विभाषी राज्य का दर्जा दिया जाए या मिश्रित भाषी राज्य का दर्जा दिया जाए। तो इन्होंने दो रिपोर्ट प्रस्तुत की। इनका फजल अली आयोग का एक चिंता ये भी थी कि भाई हम लोग अगर कहीं एक भाषी राज्य बना दिए भाषा के आधार पर तो दिक्कत ये होगा कि जो अल्पसंख्यक भाषाई अल्पसंख्यक होंगे, मतलब ऐसे लोग जो वो भाषा ना बोल के दूसरे भाषा बोलते होंगे और वो ऐसे लोग कम कम संख्या में होंगे, वो लोग को दिक्कत ना हो जाए। तो इन्होंने ये भी सिफारिश किया कि जो भाषा जैसे कि 30% से अधिक जनसंख्या अगर दूसरी भाषा बोलती है तो फिर उन लोगों के लिए उसको दूसरी भाषा जो है उसको भी प्राथमिक भाषा के समान मान्यता और प्राथमिक भाषा के समान उसको जो यूज़ में लाया जाएगा। जो शासन की रिपोर्ट है, शासन की जो जो शासन जो भी योजना बनाती है और शासन जो भी कानून का निर्माण करती है, जो भी निर्माण करती है, उसको उस दूसरे भाषा में भी सेम बाइलिंगुअल लैंग्वेज दूसरे भाषा में भी उसको रिपोर्ट को शासन का जो आ, मतलब कि जो अब जो रिपोर्ट देती है शासन या फिर जो परामर्श दे रही है या फिर कोई रूल लागू कर रही है अपने क्षेत्र में, तो उसको दूसरे भाषा में भी प्रिंट करना पड़ेगा, मतलब दूसरे भाषा में भी उसको ट्रांसलेट करना पड़ेगा, वो जो दूसरा भाषा वहाँ पर चलते रहेगा वहाँ पर। क्योंकि मतलब किसी भी तरीके से इस आयोग का उद्देश्य ये था कि जो भाषाई रूप से अल्पसंख्यक है, जो कम जनसंख्या है जो उस भाषा को बोलती है, वो लोग को दिक्कत ना हो जाए कोई, ठीक है। तो उन्होंने कहा कि दूसरे रूप में शासन का रिपोर्ट प्रस्तुत, उसके तहत तो उसके अलावा कोई भी कानून वगैरह बनेगा तो वो दूसरे भाषा में भी बनेगा, उस दूसरे भाषा को भी सामान्य रूप से महत्व दिया जाएगा। तो अब ये रिपोर्ट प्रस्तुत किया फजल अली आयोग, इतना सब रिपोर्ट प्रस्तुत किया। इसके बाद सातवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छप्पन, अब भाई फजल अली आयोग का रिपोर्ट को कोई क्यों मानेगा?
है ना। आयोग का रिपोर्ट को थोड़ी ना मानेंगे, हम लोगों ने संसद में अपने प्रतिनिधि चुन के भेजे तो जब संसद में पास करवाएंगे तब मानेंगे। तो सातवां संविधान संशोधन 1956 पारित किया गया, जिसमें 14 राज्य और 6 केंद्र शासित प्रदेश बनाए गए। याद रखना, फजल अली आयोग ने 16 राज्य और 3 केंद्र शासित प्रदेश की मांग की थी, लेकिन सातवें संविधान संशोधन 1956 के माध्यम से 14 राज्य और 6 केंद्र शासित प्रदेश बनाए गए। इनकी मांग को स्वीकार जरूर किया गया, लेकिन 100% स्वीकार नहीं किया गया। इसमें थोड़ा सा परिवर्तन करके 14 राज्य और 6 केंद्र शासित प्रदेश बनाए गए। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, अच्छे से आप लोग याद रखना इसको, ठीक है। इसके अलावा एक चीज और याद रखना कि 1966 में देखो पंजाब वाले क्षेत्र में दिक्कत हो गया। पंजाब, चंडीगढ़, हरियाणा और हिमाचल प्रदेश, ये चारों मिला के एक क्षेत्र था उस समय, ठीक है। ये चारों सब का सब क्षेत्र जो था वो एक ही क्षेत्र था, तो इसको पेप्सू कहते थे, Patiala and East Punjab state union. क्या कहते थे पेप्सू का फुल फॉर्म आप लोग, मैं जो बोल रहा हूँ वो सब लिखना, मैं बोर्ड में नहीं लिखा हूँ, ठीक है। Patiala and East Punjab state union, ठीक है, इसको कहते थे। 1966 का टाइम पीरियड बता रहा हूँ। इस सबको मिला के पेप्सू कहते थे। अब ये पेप्सू में क्या हुआ कि इनको अलग-अलग करना था, तो इनको कहा गया रिपोर्ट, उस समय शाह आयोग का गठन किया गया कि भाई इनको कैसे अलग किया जाए, सब पूरा एक साथ है तो, तो उस समय शाह आयोग का गठन 1966 में किया गया और शाह आयोग की रिपोर्ट के आधार पर शाह आयोग ने रिपोर्ट दिया कि जो हिमालय से लगा हुआ क्षेत्र है उसको हिमाचल प्रदेश बना दिया जाए, जो हिंदी भाषी क्षेत्र है उसको हरियाणा बना दिया जाए, अलग करके उसको हरियाणा कह दिया जाए, ठीक है। जो पंजाबी भाषी क्षेत्र है उसको पंजाब कह दिया जाए, और जो पंजाब और हरियाणा के बीच एक कॉमन क्षेत्र है उसको चंडीगढ़ कहा जाए और चंडीगढ़ को केंद्र शासित प्रदेश का दर्जा दे दिया जाए। जितना बोला हूं सब लिख लेना, ठीक है। अब पंजाब और हरियाणा दोनों का एक कंबाइन वो बना दिया जाए, बना दिया गया राजधानी चंडीगढ़। उसी तरह उसी समय से वो राजधानी जो है वो कॉमन है दोनों की, और उसको केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया चंडीगढ़। तो पंजाब को पुनर्गठित किस आयोग की सिफारिश के आधार पर किया गया बोलेगा तो शाह आयोग की सिफारिश पर किया गया था। कब गठित की गई बोलेगा तो 1966 में गठित की गई थी, ठीक है। तो अब ये, ये चार तीन समिति की सिफारिश के आधार पर पूरा राज्यों का पुनर्गठन हुआ, और जो आप लोगों को जो अभी दिखता है 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेश अस्तित्व में आए। उस समय 9 केंद्र शासित प्रदेश थे, बाद में उसको, उस समय 7 केंद्र शासित प्रदेश थे, और अभी वर्तमान में जम्मू कश्मीर को जब हटा दिया गया 29 राज्य थे और 7 केंद्र शासित प्रदेश अस्तित्व में आए थे। 29 राज्य में से एक राज्य जम्मू कश्मीर को, को काट के 2 यूनियन टेरिटरी बना दिए गए, जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश और लद्दाख केंद्र शासित प्रदेश, तो केंद्र शासित प्रदेशों की संख्या 9 हो गई। उसके बाद फिर दमन दीव और दादर नागर हवेली को एक कर दिया गया, तो केंद्र शासित प्रदेश 8 हो गया। जम्मू कश्मीर को राज्य का दर्जा हटा दिया गया तो केंद्र राज्य हो गया 28। तो वर्तमान में 28 राज्य और 7 केंद्र शासित प्रदेश थे। इनकी रिपोर्ट को आप लोग ध्यान में रखेंगे। और इस तरीके से जो अखंड, मतलब जो अभी भारत, अखंड भारत है वो पूरा टूट के जो अभी जो आप लोग देखते हैं राज्य, वो अस्तित्व में आया, ठीक है।
इस तरीके से राज्यों का पुनर्गठन हुआ। अब हम लोग देखते हैं कि कब कब किस किस सन में कौन कौन सा राज्य कटा। तो ये थोड़ा सा याद रखने वाली चीज़ है, मैं आप लोगों को याद रखने का टेक्निक बता देता हूँ, उसके साथ मैं ट्रिक भी बता देता हूँ। आप लोग जैसा अच्छा लगे आप लोगों को ये ट्रिक से याद रखना है तो ट्रिक से याद रखना, ऐसे ही याद रख सकते हो तो ऐसे ही याद रखना। तो इतनी ये कब बना ये पूछता है पेपर में, इसको याद रखना है, ठीक है। तो ये आप लोगों को मैं बता रहा हूँ। 1960 में बम्बई से, है ना, यहाँ पे बम्बई लिख लेना, बम्बई। अब बम्बई के क्षेत्र में बम्बई और गुजरात पूरा एक था उस समय, ठीक है, बम्बई और गुजरात का क्षेत्र एक ही था। 1960 में बम्बई से अलग होके, पहले ये पूरा डिटेल बता रहा हूँ फिर आपको ट्रिक बताऊंगा। बम्बई से अलग होके चौदहवां राज्य महाराष्ट्र बना और पंद्रहवां राज्य गुजरात बना, बम्बई से पृथक होके, ठीक है। 1961 में गोवा और दमन दीव को केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया, ठीक है। उन्नीस में असम से अलग करके सोलहवां राज्य के रूप में नागालैंड को बनाया गया। उन्नीस में पंजाब से अलग करके सत्रहवां राज्य हरियाणा बनाया गया, ये तो मैं बताया अभी। 1969 में मद्रास का नाम बदलकर तमिलनाडु कर दिया गया। ये जो ऐसा ऐसा ये ये ऐसा बॉक्स में घेरा हूँ वो नाम परिवर्तन है, ये यूनियन टेरिटरी बनाया गया, यहाँ मद्रास से नाम परिवर्तन करके तमिलनाडु रख दिया गया 1969 में। 1971 में हिमाचल प्रदेश बना अट्ठारहवां राज्य के रूप में। हिमाचल प्रदेश कैसे बना? यही पंजाब से कट के बना ना, ठीक है। उसके बाद 1972 में मणिपुर, त्रिपुरा और मेघालय 19वां, 20वां और 21वां राज्य बना बहत्तर में। 1973 में मैसूर से कट के कर्नाटक, मैसूर का नाम बदल के कर्नाटक किया गया। बॉक्स में जो है उसमें नाम बदला है, ठीक है, यहाँ पे बस यूनियन टेरिटरी बना है, मैसूर का नाम बदलकर कर्नाटक रखा गया। 1975 में सिक्किम पचहत्तरवां छत्तीसवां संविधान संशोधन थर्टी सिक्स अमेंडमेंट के द्वारा बाईसवां राज्य के रूप में अस्तित्व में आया, ये तो बता चुका हूं मैं। उन्नीस सौ सत्तासी में तीन राज्य बने, तेईसवां, चौबीसवां, पच्चीसवां राज्य अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम और गोवा। और 2000 में तीन राज्य बने, सन 2000 में छत्तीसगढ़, उत्तराखंड और झारखंड, 26, 27, 28। तो इस तरीके से 28 राज्य अस्तित्व में आए। अब इसको याद कैसे रखना है, मैं एक तरीके से ये याद रखना बता देता हूँ, आप लोग को याद रख सकते हैं, ईजी है, ज़्यादा टफ नहीं है। देखिए गुण, ये ट्रिक याद रखना, गुना हही मतरी में सी अमीगो, ठीक है, गुना हही मतरी में सी अमीगो, ये पहला पहला वर्ड है। तो गु से गुजरात, ये महाराष्ट्र को छोड़ देना, महाराष्ट्र को अलग से याद रखे रहना, चौदहवां राष्ट्र। यहाँ से देखो मुंबई से कट के 1960 में गुजरात बना, गु। अब देखो ये सन को कैसे याद रखना है, इसको भी साथ में लेके चलते हैं। 1960 से चालू करना, इसमें प्लस वन ऐड हुआ है, देखो प्लस वन, इकसठ, इसको भी याद रखना, प्लस टू ऐड कर दो इसमें, इकसठ के बाद तिरसठ, इसमें प्लस थ्री ऐड हुआ है, देखो तिरसठ के बाद छियासठ, अब प्लस थ्री ऐड तक हो गया, प्लस थ्री। इसमें आप सोच रहे होगे कि मैं बीच बीच में इसको क्यों घुसाया हूं, तो ये ट्रिक में जमे करके इसको अंदर बीच बीच में रखा हूं मैं।
Plus one plus two plus three plus three plus two plus one. सन याद रखने का तरीका, प्लस वन प्लस साठ, साठ लिख लेना, साठ के बाद प्लस वन जोड़ देना, इकसठ हो गया, प्लस टू कर दो तिरसठ हो गया, प्लस थ्री छियासठ हो गया, फिर प्लस थ्री के बाद फिर से यहाँ पे सत्तर इकहत्तर है ना, आ, तो ये प्लस थ्री हो गया, फिर प्लस थ्री सिक्सटी थ्री से sixty nine, plus three plus two sixty nine से सेवेंटी वन प्लस वन, तीन दो एक, उसके बाद बहत्तर आ गया। अब इसके बाद से फिर ऐसे ही याद रखना है, उसको याद ही रखना है, ठीक है। यहाँ तक पहुँच गए। अब यहाँ पर ट्रिक देखो, गु से गुजरात पंद्रहवा राज्य, ना ना से, अब ये अलग अलग है, ये ट्रिक में नहीं आ रहा है ना, ये ये सब जो बॉक्स में है वो ट्रिक में शामिल नहीं है, सन में शामिल है, सन वाले में, ठीक है। अब यहाँ पर ना से नागालैंड बना, ये राज्य का है, ये जो ट्रिक है वो राज्य का है, ना से नागालैंड बना, कौन सा, सोलहवां राज्य। उसके बाद छियासठ में सत्रहवां राज्य हरियाणा बना, ह से हरियाणा। उसके बाद इकहत्तर में हिमाचल प्रदेश बना, ही से हिमाचल प्रदेश। म त्रि में ये बहत्तर में बना, मणिपुर त्रिपुरा मेघालय, म त्रि में मणिपुर त्रिपुरा मेघालय। उसके बाद सी, सी सिक्किम पचहत्तर में। उसके बाद अमीगो अरुणाचल प्रदेश मिजोरम गोवा, अमीगो से सत्यासी में क्या बना, अरुणाचल प्रदेश मिजोरम और गोवा। उसके बाद ये 2000 में तो छत्तीसगढ़ उत्तराखंड, छत्तीसगढ़ उत्तराखंड झारखंड तो ऐसे ही याद रखे रहना, तो ये तो याद ही रहता है छब्बीस सत्ताईस अट्ठाईस, क्योंकि छत्तीसगढ़ के साथ में बना था तो छत्तीसगढ़ उत्तराखंड और झारखंड ये तीनों को अलग से याद रख लेना। तो ये जो ट्रिक है यहाँ पे जो लिखा है वो हर कैसे कैसे राज्य बना, ये गुना ही मतरी में सी अमीगो दो पाँच सात बार पढ़ना याद हो जाएगा कि किस सीक्वेंस में राज्य बना। अब उसके बाद सन याद रखना है आपको, तो सन का साठ लिखना, साठ, साठ के बाद एक जोड़ देना, फिर दो जोड़ देना, फिर तीन जोड़ देना, फिर तीन जोड़ देना, दो जोड़ देना, एक जोड़ देना, यहाँ तक पहुँच जाओगे। और यहाँ तक पहुँचने के बाद ये दो तीन को ऐसे याद रख लेना। और उसके बाद ये बॉक्स बॉक्स में है उसको अलग से याद रखे रहना, इकसठ उनहत्तर तिहत्तर ऐसे याद रख लेना, nineteen sixty one, nineteen sixty nine और नाइनटीन सेवेंटी थ्री, ये तीन जगह पे क्या हुआ है, एक तो यूनियन टेरिटरी बना इकसठ में, सिक्सटी नाइन में नाम परिवर्तन किया गया और सेवेंटी थ्री में भी नाम परिवर्तन किया गया। इस तरीके से इसको अलग से याद रख लेना। तो इस तरीके से याद करोगे तो आसानी से ये याद हो जाएगा, ठीक है। तो आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और जो बोला हूं उसको पूरा लिखना है, कुछ भी चीज़ को छोड़ना नहीं है, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका। तो जो बताया हूं उसको अच्छे से याद रखिएगा, इससे एक क्वेश्चन पक्का आएगा, ये तो इधर से आएगा तो इधर से आएगा, हंड्रेड परसेंट श्योर है इससे आने वाला है, मतलब इससे आता ही है सवाल, ठीक है। तो आई होप आप सबको ये वीडियो पसंद आएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।